सुरेज गोपी जी जब से मैं इसाबदा के विश्य में सुना तब से मैं लगातार यहां संपर्ख में रहा हूँ पलपल की जानकारी भी लेता रहा हूँ और केंदर सरकार के जितनी भी अंग है जो भी इस स्थिती में मददूप हो सकते हैं उसको तुरंद मुबिलाइज करना और हम सब मिल करके इस एक बीशाँ आपदा में हमारे जो परिवार जन इस समस्या में घीरे से उनकी सायता करना ये त्रास्ति सामान्य नहीं है सैकोरो परिवार के सपने उजड़ गए हैं और प्रकृति ने अपना जो रवद्र रूप दिखाया मैंने वहाँ जाकर के परिश्थिति को देखा है मैं रिलिप केंप में भी इन परिवारों से मिला हूँ जिन्होंने एक्षी उस सबय जो देखा और जो जीला उसका विस्तार से पूरा विवरण मैंने उन से सुना है मैं अस्पताल में भी उन सभी मरीद से मिला हूँ जो इस अपदा के कारण अनेक प्रकार की चोट के कारण बहुती मुसिवत का समय बिता रहे हैं ऐसे संकट के समय जब हम साथ मिल करके काम करते हैं तो कितना उत्तम परना मिलता है उसी दिन सुबह ही मैंने माननी मुक्यमंद्री जी से बात की थी और मैंने कहा था कि हम हर प्रकार की व्यवस्ता को मोबिलाइज कर रहे हैं और जितना जल्दी पहुंच सकते हैं पहुंचते हैं मैंने हमारे के M.O.S. को भी तुरंत यहां भेजा था चाहे S.P.R.F. के लोग हो, इंडियारग के लोग हो, सेना के लोग हो, पुलिस के जबान हो, स्थानिय मेडिकल के लोग हो यहां के N.G.O.S. हो, सेवाभावी समस्ताय हो, हर कोई बिना रुके तुरंत ही आपदा प्रभाविक लोगों की मतलच के लिए पहुँचने का प्रयास किया जिन परिजनों ने अपने स्वजन खोए हैं, उसकी पूर्ति करना तो हम मनुष्य के लिए संभव नहीं है लेकिन उनका भावी जीवन है, उनके सपने चुर चुर नहों हो जाएं, यह हम सब का सामुहिक दाईत्व हैं और भारत सरकार और देश इस संकत की घड़ी में यहां के पीडितों के साथ हैं सरकार को जो कल मैंने हमारे इंटरनल मिलिस्टर्स की जो कोडिनेशन की टीम थी उनको भी यहां भेजा था, वो कल माने मुक्रमेंटर जीजिस मिले थे, आपके अधिकारियों से मिले थे और बेबी सारे चीजों को देख करके गए हैं, और जैसा माने मुक्रमेंटर जी ने मुझे बताया हैं कि वो एक पूरा डिटेल में में मेमरनम भेजेंगे और मैं विश्वाद दिलाना हूँ, इन परिजनों को भी, कि वे अकेले नहीं हैं, इस दुख की घड़ी में चाहे राज्य सरकार हो, केंदर सरकार हो या देश के जन जन नागरी को, हम सब उस संक्यत की घड़ी में उनके साथ हैं, सरकार ने जो नितिनियमों के दख जो आपदा प्रबंदन के लिए रासी बेड़ते हैं, उसका काफी हिस्सा पहले ही दिया हुआ है, और भी हिस्सा हमने तुरंद रिलिज किया है, और जैसे ही मेमोरेंडम आएगा, तो बहुत ही उदारता पुरवक इन सारी समस्याओं के समाधान के लिए, तेरल सरकार के साथ भारत सरकार खड़ी रहेगी, और मैं नहीं मानता हूँ कि धंके भाव में यहां कोई काम रुकेगा, जहां तक जानहानी हुई है, हमारे लिए इन परीजनों को फरीज फिर से एक बार, क्योंकि छोटे बच्चे हैं, परिवार में सब कुछ खोश चुके हैं, इनके लिए एक लंबे समय की योजना हम लोगों को बनानी होगी, मैं आशा करता हूँ कि राजी सरकार उस पर भी विस्तार से करेगी, और उसमें भी जो कुछ बारत सरकार अपना हाथ बटा सकती हैं, वो बटाएगी, लेकिन मैंने जैसा अभी पुकेमेंटर जी बता रहे हैं, मैंने कि ऐसी आपदा को बहुत निकर से देखा हुआ है, अनुभव किया हुआ है, 79 में, अर्चे 40-45 साल पहले की बात है, गुजरात में, मोर्वी में, एक अर्थन डेम था, और भारी बारिष हुई और डेम पुरा नस्ट हो गया, और आपको अपना करें तो डेम बहुत बड़ा था, मच्छू, पूरा पानी और मोर्वी एक शहर है, उसमें गुज़ गया और दस-दस बारा-बारा फिट पानी था, पूरे शहर में, धाई जार से ज़्यादा लोग उसमें मृत्य हुई थी, और वो भी मिट्टी का देन सा, तो पूरी मिट्टी, पूरे हर घर में, मैंने उसको बायकर इच्छे महिने वहां रहा था, वोलेंटेर के लुट में उस समय में काम करता था, और मैरे मड के बीच जो समझाय पधा कैसी होती है, उसमें किस प्रकार से मुसीबत जहल नहीं पढ़ती है, उसको बराबर मैंने उसको, क्योंकि वोलेंटेर के मुए ने काम किया है, तो मुझे पता है, तो मैं भी अंदाज कर सकता हूँ कि जिस समय ये परिवार के परिवार मड में बह रहे होंगे तब वो कितनी बड़ी कठीन परिस्तिती रही होगी और उसमें भी जब कुछ लोग जान बचा करके निकले हैं उनको देख करके लग रहा है कि इसमय ने कैसे उनकी खुपा की उनको बचा लिया है तो मैं इन परिस्तिती को भली भाती अनुमान लगा सकता हूँ और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि देश अर भारत सरकार कोई भी कसर नहीं छोड़ेगी जितने लिटेल आपके आएगी चाहे आवास की बात हो चाहे स्कूल बनाने की बात हो चाहे